Hello and welcome to GS VAARTA. Painting series में आज का जो हमारा टॉपिक है वो है modern painting. modern painting वो पेंटिंग है जो मॉडर्न एरा में हम पेंटिंग्स को बनते हुए दिख- अ, बनते हुए दिखते देखते हैं। तो आइए जानते हैं what are these modern paintings. एक सबसे फर्स्ट पेंटिंग जो अपनी modern painting में वो है कंपनी पेंटिंग। कंपनी पेंटिंग का मीन्स है कि जो कंपनी, कंपनी रूल अपने इंडिया में रहा तो उस समय से जो हम पेंटिंग्स को देखते हैं बनते हुए वो है company paintings. देखिए इन द कॉलोनियल पीरियड, ठीक, कॉलोनियल पीरियड के दौरान जो है हम इनको बनते हुए देखते हैं। हाइब्रिड स्टाइल ऑफ पेंटिंग है, अ, Rajput style of painting, Mughal style of painting and Indian style of painting रहा। इनका जो हाइब्रिड बना उस समय पे, ठीक है, कॉलोनियल रूल के टाइम पे, तो उससे हमने कहा कॉलोनियल रूल जब रहा तो उसे हमने कह दिया, और इसमें साथ में यूरोपियन एलिमेंट भी मिक्स हो गए। ठीक है, जब यूरोपियन जो है इंडिया में एंटर कर चुके थे तो इन स-, इन चारों का जो है Indian style, Mughal style, Rajput style और यूरोपियन एलिमेंट्स को मिक-, मिक्स करके एक हाइब्रिड स्टाइल बनता है, it's called company painting. अ, यहाँ पे यूरोपियन स्टाइल का, अ, और टेक्निक्स का जो है पेंटिंग्स में आ जाती है इंडिया में, ठीक है, यूरोपियंस की एंट्री के बाद। अ, These painting evolved when British company officers employed painters who had been trained Indian, in Indian style, ठीक है। अ, ये पेंटिंग तब बनते हुए दिखती है जब हमें ब्रिटिश कंपनी जो ऑफिसर्स हैं वो पेंटिंग के लिए इंडियन पेंटर्स को रखते हैं अपने, अ, कोर्ट में, ठीक है। कंपनी ऑफिसर्स इंडियन पेंटर्स को एम्प्लॉय करते हैं तो तब हमें, हम, हमें कहीं कंपनी पेंटिंग बनती हुई दिखती हैं, ठीक है। They were distinguished by the use of water colour. यहाँ पर वाटर कलर भी यूज होने शुरू हो जाते हैं, तो यहाँ पर ये अलग तरीके का फील देती है पेंटिंग्स में। कहाँ ओरिजिनेट होती हैं? These style of painting originated in Kolkata, Chennai, Delhi, Patna, Varanasi and Thanjavur, ठीक है। These are the areas where we see these company painting emerging. Now these are some of the company paintings. यहाँ पर देख सकते हैं आप, देख कंपनी का, की, का दरबार चल रहा है इधर पे, ये आप देख सकते हैं। और, अ, ये पेजेंट्स वगैरह हैं, ये इनको देख सकते हैं आप। तो इस वहाँ के उस समय का बैकग्राउंड आप समझ में आ रहा होगा, ठीक है। आप इन पेंटिंग्स को देख के आप देख समझ सकते हैं कि ये कुछ, अ, कंपनी एरा के टाइम पे ये हमारा इंडियन, अ, जो है वो लाइफस्टाइल इस तरीके से रहता था, ठीक है। Now we have second painter and the kind of painting which he has made. Uh, second painter is Raja Ravi Varma. देखिए raja ravi varma, he was one of the India's greatest painter. ठीक है, इंडिया के बहुत बड़े ग्रेटेस्ट पेंटर रहे वो, ठीक है। He is considered to be the originator of the school of modern painting, ठीक है। वो इंडिया में modern painting के ओरिजिनेटर माने जाते हैं, ठीक है। The school was called modern because of the heavy influence of the western techniques and, ठीक है। उनकी पेंटिंग्स को मॉडर्न इसलिए माना जाता है क्योंकि उनमें हैवी इन्फ्लुएंस था वेस्टर्न टेक्निक्स का, ठीक है। वेस्टर्न जो टेक्निक्स थी और थीम्स थे, ठीक है, उनका ज़्यादातर उनका इन्फ्लुएंस था उनकी पेंटिंग्स में, ठीक है, raja ravi varma की पेंटिंग में। देखिए he belong to the Kerala state, Kerala से बिलोंग करते थे हुए, was dubbed as a Raphael of the East, ठीक है, raphaeal of the east भी कहा जाता है उन्हें, ठीक है, because of his brilliant brush strokes and almost life like paintings, ठीक है। उनके पेंटिंग के जो, अ, स्टाइल था, ठीक है, पेंटिंग जो बनाते थे बिल्कुल लाइफ लाइक, ठीक है, बिल्कुल ऐसी पेंटिंग बनाते थे जिससे आप देखेंगे कि बिल्कुल आप उसको लाइव देख रहे हैं उस चीज़ को, ठीक है, इस तरीके की पेंटिंग बनाते थे।
ठीक है। Some of his very famous works include lady of the moonlight, mother India, ठीक है। उनकी पेंटिंग्स में फेमस जो रहे, ठीक है, उसमें lady of the in the moonlight, mother India जो है बड़ी फेमस पेंटिंग्स रही, ठीक है, raja ravi varma. देखिए ये हमारे raja ravi varma रहे, ठीक है, ये उनका पिक्चर है raja ravi varma जी का, ठीक है, और ये उनके द्वारा बनाई गई कुछ पेंटिंग्स हैं, ठीक है। और ये देखिए यहाँ अपनी जो अपनी काली की फ़ोटो है, ठीक है, ये अपनी गॉडेस काली है, ठीक है, उनकी फ़ोटो है raja ravi varma द्वारा बनाई गई है। ये जो है तीनों पेंटिंग जो है raja ravi varma द्वारा बनाई गई है। Moving on, third is bengalschoolofart, ठीक है। अब देखिए bengalschoolofart में क्या खासियत है कि the idea of the Bengal school came up with the works of Abhanindranath Tagore in the twentieth century, ठीक है। द, जो बंगाल स्कूल का जो आइडिया था, ठीक है, पेंटिंग्स का, कहाँ से आता देखिए abhanindranath tagore, ठीक है, उनके काम, उनका, उनकी जो पेंटिंग्स थी वहाँ से जो है bengalschoolofart जो फेमस होता है। टाइम रहा ट्वेंटियथ सेंचुरी का, ट्वेंटियथ सेंचुरी में abhanindranath tagore जो है वो उनकी पेंटिंग्स बनना शुरू होती है, तो वहाँ से bengalschoolofart जो है वो इमर्ज होना शुरू होता है, ठीक है। He, he try to incorporate swadeshi values in Indian art, ठीक है, स्वदेशी जो थीम है आप देखने लगते हैं उनकी पेंटिंग्स में, and try to reduce the influence of western style of among style among artist, ठीक है। तो देखिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने उनके पेंटिंग्स में खास बात ये थी कि उन्होंने स्वदेशी वैल्यूज जो हैं उसमें वो इंट्रोड्यूस की पेंटिंग्स में, और जो वेस्टर्न स्टाइल था पेंटिंग्स में, इंडियन पेंटिंग्स में बहुत ज़्यादा वेस्टर्न जो इन्फ्लुएंस था देखने को हमें मिलता था उस समय पे, क्योंकि यूरोपियंस की एंट्री हो चुकी थी और जो यूरोपियंस ही जो है वो पेंटर्स को पेट्रोनाइज कर रहे थे, ठीक है, पेंटर, सारे पेंटर जो है उनके संरक्षण में थे। तो आप देखेंगे कि इन्फ्लुएंस जो देखेंगे वेस्टर्न इन्फ्लुएंस देखेंगे हमारी पेंटिंग्स पे, इंडियन पेंटिंग्स पे, लेकिन यहाँ पर जो है इंडियन पेंटर्स आने शुरू हुए इधर पे abhanindranath tagore ट्वेंटी सेंचुरी में। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने थोड़ा कम कर दिया वेस्टर्न इन्फ्लुएंस को और थीम में जो है इंडियन थीम रखनी शुरू कर दी, ठीक है। He is known for his painting Bharat Mata, ठीक है, भारत माता की पेंटिंग जो है इनके द्वारा बनाई गई है, ठीक है, बहुत फेमस पेंटिंग है भारत माता की, जो हम पेंटिंग देखते हैं वो abhanindranath tagore द्वारा बनाई गई है। And various Mughal themed painting है, मुगल थीम्ड पेंटिंग देखते हैं हम। द अदर नोटेबल पेंटर, ठीक है, ठीक है, painter of this school is nandlalbose, ठीक है, nandlalbose भी इस समय के बड़े फेमस पेंटर रहे bengalschoolofart के, whose work led to further development of the modern India, ठीक है, nandlalbose भी जो है उन बड़ा फेमस रहे उसमें भाई। Was also interested with the task of illuminating the original document of the constitution of India, ठीक है। nandlalbose वो ही वही आदमी है जिन्हें जो है जो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन जब हमारा बना था तो उसको इल्यूमिनेट करने का टास्क दिया था, ठीक है, उसको सज, जो सजाने का काम है कॉन्स्टिट्यूशन को, ठीक, कॉन्स्टिट्यूशन जब बना था तो उसकी जो बिगिनिंग में जो उसको इल्यूमिनेट करने का या कह सकते हैं या उसको थोड़ा सा जो ब्यूटीफाई का जो करने का जो काम है वो nandlalbose द्वारा किया गया है, ठीक है। ये रहे अपने bengalschoolofart के बड़े फेमस पेंटर।
क्लियर? ये देख सकते हैं आप अवनींद्र abhanindranath tagore द्वारा बनाई गई जो है पेंटिंग्स हैं ये, ये bengalschoolofart है ये, ये पेंटिंग, ठीक है। Moving on, cubist style of painting. ये cubist style of painting क्या है? देखिए, under the style the objects were broken, analysed and then reassembled. ठीक है, इस पेंटिंग में क्या होता है देखिए, अ, इस स्टाइल ऑफ पेंटिंग में ऑब्जेक्ट, जो भी कोई ऑब्जेक्ट होगा उसको पीसेस ऑफ पीस में बांट दिया जाएगा, ठीक है, उसको डिवाइड कर दिया जाएगा और उसको क्या किया जाएगा, एनालाइज किया जाएगा, अलग-अलग इस तरीके से एनालाइज किया जाएगा और ऐसा लगेगा आपको कि जैसे इनको रीअसेंबल कर दिया गया हो। कि इनको क्या लगेगा, अभी पेंटिंग में आप देख सकते हैं कि ऐसा लगेगा आपको रीअसेंबल किया गया होगा इन सारी चीज़ों को पेंटिंग्स में। One of the most popular cubist artist in India was m f Husain, ठीक है, m f Husain का नाम आपने सुना होगा, he is one of the famous cubist style of painting, ठीक है, इंडिया के पेंटर्स रहे who made a series of painting called the personification of romance, ठीक है, इस पर उन्होंने देखिए सीरीज ऑफ पेंटिंग बनाई पर्सोनिफिकेशन ऑफ रोमांस, बड़ी फेमस रही, ठीक है। तो आइए देखते हैं क्यूबिस्ट स्टाइल ऑफ पेंटिंग। ये देखिए क्यूबिस्ट स्टाइल ऑफ पेंटिंग में अभी मैंने बताया था आपको ऐसा लगेगा कि आपको चीज़ों को जो है रीअसेंबल किया गया होगा। यहाँ पर लायन पेंटिंग है ये, ठीक है, इस तरीके से लग रहा है कि देखिए आप देखेंगे कि इनको रीअसेंबल किया हुआ है, ये टुकड़े जो है वो रीअसेंबल किए हुए हैं, ऐसा लगता है इसमें स्टाइल ऑफ पेंटिंग में आप देखते होंगे इस तरीके की painting. This is called cubist style of painting. This is all about the modern painting. Now for the GS VAARTA viewers, if you are liking our content, please like, share and subscribe. Thank you so much.